Welcome to our channel Gyapan Academy. ये वीडियो आपके क्लास 10th के एग्जाम, बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि इससे तो हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है। आपसे पूछा जाता है nehru report kya है। नेहरू रिपोर्ट का मतलब क्या है? जवाहरलाल नेहरू के बारे में नहीं बात करें, उनके बाबूजी के बारे में बात कर रहे हैं जिन्होंने रिपोर्ट दिया, क्यों दिया, कैसे दिया। ये नेहरू रिपोर्ट हर साल पूछता है। आपसे पूछ सकता है Muslim lig ki sthapna kab Hui और Muslim lig की स्थापना क्यों किया गया। ये हर एक क्वेश्चन आपके मेरठ षड्यंत्र क्या है, Bardoli Satyagrah क्या है, अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कब हुआ, ये कई बार पूछा गया है। ठीक है, आपको हर चीज पता होना चाहिए। एक भारतीय होने के नाते इस 4 लेसन क्लास 10 का जो है भारत में राष्ट्रवाद अगर आपको पता नहीं है तो धिक्कार है भारतीय होने पर। यहां ध्यान से समझिएगा इस लेसन को। साइमन कमीशन एक प्रकार का ये अंग्रेज है, ठीक है, ये आया था साइमन कमीशन नियम लेकर के आया था लगाने के लिए, लेकिन इंडिया वालों ने बढ़िया से समझा दिया उसको। ठीक है, बड़ी मार मारे, मार मारने का मतलब क्या हुआ, अब बढ़िया से नहीं मारे, मेरे कहने का मतलब इन the sense इनको डायरेक्ट इनका बहिष्कार किया गया। यहां समझिएगा साइमन कमीशन, इसका एक और नाम है इंडियन स्टेट्यूटरी कमीशन, इसी का नाम बदल करके साइमन कमीशन यानी कि साइमन कमीशन रख दिया गया। इसका गठन 1927 में हुआ। अब इसका गठन हुआ क्यों, तो याद कीजिए आप रॉलेट एक्ट जो कि जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, कितने लोगों को वहां पे बलि समझो तो एक तरह से चढ़ा दिया गया था। उस हिसाब से बाबू जब रॉलेट एक्ट लगाया था, रॉलेट एक्ट यानी कि बिना किसी गुनाह के डायरेक्ट जेल में उठा के बंद कर दिया जाएगा, ऐसा नियम अंग्रेजों ने लगाया था और बोला था कि 10 साल के बाद इसमें कुछ अच्छा से सुधार करेंगे। ठीक है, लेकिन सुधार 10 साल के बाद नहीं किया, पहले ही दूसरा नियम लगा दिया, वही है साइमन कमीशन। ठीक है, 10 साल के बाद बोला था, यानी कि वो तो 1919 में नियम लगाया था, तो 10 साल के बाद क्या होगा, 1929 होना चाहिए ना, लेकिन उससे पहले ही इसमें आकर के सुधार कर दिया। ठीक है, 1927 में आकर के नियम लगाया और नियम लगाया तो लोगों को गुस्सा आ गया। साइमन यहाँ पे जो सर जॉन साइमन थे उनके प्रति लोग भड़क गए। देखिए हुआ क्या, समझिएगा। यह आयोग 7 दलीय यानी 7 दलीय था। आपसे पूछा जाएगा साइमन कमीशन का आयोग कितना दलीय था, 7 दलीय था, ये याद रखिएगा। जिस सातों दल में, ठीक है, सभी के सभी अंग्रेज ही थे। ठीक है, अब बताइए इंडिया के लिए नियम लगाने आया था लोग और वहां सभी अंग्रेज है, तो इंडिया के दुख दर्द को कैसे समझेगा। एक बात बताइए, अगर आप कहीं जा रहे हैं नियम लगाने के लिए तो उनके दुख दर्द तकलीफ को समझ करके ना लगाएंगे तो वहां के आदमी होना चाहिए ना। अब इंडिया में नियम लग रहा है, उसमें इंडिया के आदमी थे ही नहीं। अब हो गया बवाल कि देखिए हम क्या करें, अब हो गया बवाल कि नहीं ये नियम नहीं लगेगा, इसमें तो एको को इंडियन नहीं है भाई, कोई इंडियन है ही नहीं। ठीक है, तो आप कैसे नियम लगा सकते हैं। साइमन कमीशन पता है आकर के यहाँ संविधान बना रहा था। इंडिया का जैसे संविधान लिखा गया है ना, बहुत विश्व का सबसे मतलब मोटा संविधान एक तरह से देखा जाए तो इंडिया ही है, इंडिया का संविधान है। तो वो इंडिया का संविधान बना रहा था, तो इंडिया के लोग बोले कि तू इंडिया का संविधान बना रहा है और उसमें एको को इंडियन है, सभी के सभी अंग्रेज है, ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो बोले कि आए समझाने के लिए मुंबई में Simon commission, sir John Simon, कि आखिर क्या बात है, हम बना रहे हैं, तुम लोगों के लिए ही तो बना रहे हैं। ठीक है, तो उनका स्वागत काला झंडा दिखा के इंडिया के लोगों ने किया। ठीक है, साइमन कमीशन को बहुत गुस्सा है। यहां देखिए, उद्देश्य था संविधान में सुधार, ठीक है। 3 फरवरी 1928, 27 में लागू किया, 28 में आए मुंबई में, इनका स्वागत काले झंडों के साथ हुआ, ठीक है। और नारा क्या था? साइमन वापस आओ, यानी कि साइमन गो बैक, ठीक है, ये नारा लगा था, ठीक है। अब यहाँ देखिए, अब वहां गुस्सा हो गया, भाई हमको यहाँ पे काला झंडा, बड़ा बेइज्जती हो गया, ठीक है। तो उस समय यहाँ भारत में अंग्रेजों का एगो सचिव था। अच्छा, जिस तरह अभी मोदी की सरकार है ना, उस समय बाबू अंग्रेजों की सरकार थी। तो जिस तरह मोदी जी जो कहते हैं, हमको बोलते हैं थाली बजाओ, तो थाली बजाना हम लोग शुरू कर देते हैं, तो उस क्योंकि मोदी जी का सरकार है, ठीक है, उस हिसाब से उस समय अंग्रेजों का सरकार था। उस समय वहां का सचिव भारत का था लॉर्ड विरक्कन हैंड, याद रखिएगा हैंड था। उस समय हैंड बोला कि तू काहे साइमन का इंसल्ट किया? ये लोग बोला कि खाली अंग्रेजे था उसमें, इसीलिए हम वहां जाके इंसल्ट कर दिए, ठीक है। मान लीजिए कि इंडिया का संविधान कॉन्स्टिट्यूशन बनाना है और पूरा का पूरा अंग्रेज हो तो ये संभव नहीं है। तो ये बोला ठीक है, तुम लोगों में इतना ही इंडियन में दम है तो अपना संविधान खुद लिखो, है ताकत तो, ठीक है। तब बोले कि अच्छा चुनौती दे रहे हो, ठीक है। और वो बोला कि कैसा संविधान निकला है जिससे सभी दल के लोग खुश हो, ठीक है, किसी को पक्षपात वाला उसमें नियम नहीं होना चाहिए, सभी जात सभी धर्म के लोगों को उसमें इकट्ठा करके और सभी के हित में सभी के बारे में सोच करके संविधान लिखो, अगर है तुम्हारे अंदर ताकत हो। उस समय मोतीलाल नेहरू बोले ठीक है, हम अपना संविधान देंगे, हम अपना रिपोर्ट आपको देंगे, देखिएगा आप सही है कि नहीं। तो उन्होंने क्या किया, यहां देखिए नेहरू रिपोर्ट तैयार किया, ठीक है। वहां पे चुनौती जब, अब देखिए सर्वदलीय सम्मेलन बुलाया गया कि सभी लोग हमारे नेता लोग आए, ठीक है। और नेता लोग को बुलाया गया 1928 में, फरवरी 1928 में, जिसमें अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू थे, ठीक है। कांग्रेस का एक दल असहमत हो गया, बाबू रिपोर्ट तो तैयार हो गया, लेकिन कांग्रेस का एक दल बोला कि ना ये अच्छा नहीं लग रहा, जबकि अंग्रेज बोला था कि एक भी दल अगर खुश नहीं रहा तो तुम्हारा रिपोर्ट हम नहीं मानेंगे। अब वही हुआ, मेहनत तो बेचारे बहुत किए, लेकिन एक दल सहमत नहीं हुआ और इस हिसाब से नेहरू रिपोर्ट पारित नहीं हुआ। तो आप याद रखिएगा नेहरू रिपोर्ट कब कब पारित हुआ था, तो 1928 में सम्मेलन बना के पारित हुआ था। अब यहां समझिएगा, तीसरा क्वेश्चन कई बार पूछेगा किसान आंदोलन के बारे में। भारत में हर जगह किसान आंदोलन, चंपारण आंदोलन, खेड़ा हो गया, मोपला हो गया, इस सब तो एक किसानी आंदोलन है ना, ठीक है। तो यहां देखिए किसान आंदोलन करने के लिए AITUC की स्थापना आपसे पूछा जाएगा, All India Trade Union Congress की स्थापना कब हुई, तो 1920 में हुई। All India Trade Union Congress की स्थापना 1920 31 अक्टूबर को ही याद रखिएगा। अब थोड़ा सा किसान आंदोलन के बारे में पढ़ लेते हैं। mopla bidroh कई बार पूछेगा बाबू, ये रट लीजिए। mopla bidroh 1921 में हुआ था। mopla bidroh के नेता कौन थे? अली मुसालियर थे। कौन थे? अली मुसालियर थे, ये याद रखिएगा। कहाँ है mopla bidroh, कहाँ हुआ था? केरल के मरवार तट यानी कि मालाबार तट पर किसानों ने विद्रोह किया था, ठीक है, ये आप याद रखिएगा।
उसके बाद Bardoli Satyagrah, ये सब कोई जानता है। ये Bardoli Satyagrah 1928 में हुआ था। किसने कराया था, यानी कि इसके नेता कौन थे, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल। जब Bardoli Satyagrah किसानों के लिए किया गया उसी समय उनको सरदार की उपाधि दी गई और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने 1928 में किया, ठीक है। उसके बाद से किसानों का एक सभा बन गया, अखिल भारतीय किसान सभा। ये VVI question आपके लिए, VVI very very important है, ठीक है। ये अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कब हुआ, तो 11 अप्रैल 1938 को लखनऊ में ये हुआ था। कहां पे हुआ था? लखनऊ में हुआ था। मेरठ षड्यंत्र बहुत ही खतरनाक है। जब देखे अंग्रेज सब कि बाप रे, यहाँ के नेता तो आंदोलन करके हम लोग एकदम भगा ही देंगे, मार ही डालेंगे, कुछ तो षड्यंत्र रचना पड़ेगा, साजिश जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो वहां पे किसानों के प्रति, वहां पे जो श्रमिक जो नेता थे, जो श्रमिक यानी कि मजदूरों के लिए लड़ते थे, उन लोगों के लिए बाबू क्या किए, काफी ज्यादा आंदोलन किए और एक प्लानिंग के तहत एक षड्यंत्र रच के साजिश करके अंग्रेज उन्हें गिरफ्तार कर लिए और मेरठ में ले जाके उनको सजा दिए, ठीक है। तो उस मेरठ की जेलों में, तो उसी को कहते हैं मेरठ षड्यंत्र 1929 में हुआ। ये याद रखिएगा। Bardoli Satyagrah 28 में हुआ, 10 साल के बाद, ठीक है, सभा बन गया, किसान सभा बन गया, ठीक है। 1929 में मेरठ षड्यंत्र हुआ, श्रमिक नेताओं को गिरफ्तार करवा लिया और वहां मेरठ में जाके सजा दे दिया। अब आते हैं सबसे मेन बाबू, एक चीज याद रखिएगा, यही मुस्लिम लीग है जिसके वजह से पूर्ण रूप से हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बंटवारा हो गया। एक चीज याद रखिए, महात्मा गांधी बहुत समझदार थे, ठीक है, वो जानते थे। आपको याद होना चाहिए गोलमेज सम्मेलन, गोलमेज सम्मेलन आपको 30, 31 और 32 तीन गो हुआ था गोलमेज, 1930, 1931 और 1932, तीनों गोलमेज सम्मेलन में आखिरकार अलग क्षेत्र मांगने के बावजूद देखिएगा उसमें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी बोले हैं कि हमको अलग क्षेत्र चाहिए, लेकिन महात्मा गांधी गुस्सा हो गए कि तू आज अलग क्षेत्र मांग रहा है, कल अपना देश बना लेगा। जिस तरह क्या किया था पाकिस्तान, क्या हुआ, एक अलग अपना क्षेत्र मांगा था मुस्लिमों के लिए, आज देखो आज़ादी के बाद उसका क्या हुआ, एक अलग देश ही बना लिया। एक दिन यही होगा, तुम समझ नहीं रहे हो। वैसे ही मुस्लिम लीग की स्थापना हुई। अंग्रेज आ करके हम लोगों में फूट डाल दिए। पहले हिंदू और मुसलमान एकदम भाईचारे के रूप में रहते थे, लेकिन अंग्रेज जब आए तो उन्होंने दोनों को तोड़ दिया। अब उसी में कैसे तोड़ा तो जानते हो क्या किया, उसी में दो अंग्रेज आए, एक चला गया इधर और एक चला गया इधर। इधर जाके बोल रहा है कि कांग्रेस हिंदुओं का पार्टी है, इधर आके कोई अपने किताब में लिख रहा है कि पता है हम तुम्हारे साथ हैं, ठीक है। अब एक ही गो अंग्रेज, मतलब वहां पे पूरे लोग, अब यहां देखिए कितना दिमाग, अंग्रेज ही दोनों था और दोनों ने दोनों को भड़का दिया। अब मुस्लिम लोगों के दिमाग में चल बैठ गया बढ़िया से कि ओ यानी कि जो ये कांग्रेस जो पार्टी बना है ये हम लोगों की पार्टी नहीं है, तो ये लोग अब अपना अलग पार्टी बनाने की मांग करने लगे और बंगाल का विभाजन हो गया, हिंदू अलग मुसलमान अलग। और 1906 में, ठीक है, आगा खां के नेतृत्व में क्या हुआ, मुस्लिम लीग की स्थापना हो गई। यहां देखिएगा 1906 में आगा खां के नेतृत्व में मुस्लिम लीग की स्थापना हो गई। अब बाद में इसका नाम बदल करके 30 दिसंबर 1906 को क्या ऑल इंडिया मुस्लिम लीग रख दिया गया। आपसे पूछा जाएगा कि मुस्लिम लीग का नाम ऑल इंडिया मुस्लिम लीग कब रखा गया, तो 1906 में ही रखा गया, लेकिन 30 दिसंबर को रखा गया, याद रखिएगा। उद्देश्य क्या था पता है? इन लोगों को लग रहा था, ठीक है, कि हम मुस्लिम हैं, माइनॉरिटी हैं, बहुत कम मतलब हम लोग हैं ना, इसीलिए हम लोग को जॉब जल्दी नहीं मिल रहा है। लेकिन ऐसा बात नहीं था, ठीक है। इन लोगों का एक ही उद्देश्य था, देखिए, सरकारी सेवा में उचित हक, यानी सरकारी सेवा में इनको आरक्षण दिया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा इनको क्या दिया जाए, नौकरियां दिया जाए, यही मुस्लिम लीग का उद्देश्य था। दूसरा उद्देश्य था अलग मंत्रिमंडल बनाया जाए। अब देखिए, सभी देश का मंत्रिमंडल एक रहेगा, ये लोग कह रहे नहीं हम लोग का मंत्री लोग अलग रहेंगे, ठीक है। उसके बाद से हमारे हितों की रक्षा किया जाए। ये भाई तू ऐसा बोल रहा है, यहाँ देखिए किस तरह मुस्लिम की मांग देखिए, अलग मंत्रिमंडल, तो एक काम ना करो, उससे अच्छा देशे बना लो, देश में अलग अलग मंत्रिमंडल रहेगा वो अच्छा रहेगा। ये सब डिस्कशन चल रहा था, ठीक है। लेकिन बाबू एक तरह से इनका उद्देश्य खराब नहीं था, ठीक है। ये भी अंग्रेजों द्वारा बहुत प्रताड़ित किए गए थे, इन लोगों में कोई गलती नहीं थी, बस इनको चढ़ावे बढ़ावे में ये सब हुआ था। और अंत में मोहम्मद अली जिन्ना आए और वो मुस्लिम लीग के नेतृत्व किए और बोले कि हमको तो क्या चाहिए, मंत्रिमंडल नहीं देना है, तो प्रतिनिधि क्षेत्र की मांग करने लगे, यानी हमको एक छोटा सा मुस्लिमों के लिए क्षेत्र दे दीजिए, हम लोग जितने भी करोड़ है वो हम लोग अलग रहेंगे। और आपको याद होना चाहिए कि जब मुस्लिमों के लिए अलग क्षेत्र दिया गया तो 14 अगस्त 1947 को यहाँ से हिंदुस्तान से पाकिस्तान हमारा एक प्यारा सा देश अलग हो गया, ठीक है। वो अलग हो गया, इसका अफसोस सबको है, ठीक है, क्योंकि एक वो मतलब हिंदुस्तान का एक अंग है, ठीक है। और हम लोग जब तक हिंदू मुसलमान यूनिटी है, तीसरा कोई भी देश आ करके और किसी पर आक्रमण और अटैक नहीं कर सकता और कब्जा नहीं कर सकता। याद रखिएगा, एकता में बहुत बल होता है। हम उस दिन हम लोग कमजोर हो जाएंगे जिस दिन हम लोग टूट जाएंगे। हम लोग को यूनिटी बना के रखना है। यहां समझिए, जब ये मुस्लिम लोग देखे कि ओ सभी हिंदू लोग देखे कि वाह मुस्लिम अपना अपना अलग अलग देश का डिमांड कर रहा है, मुस्लिम अपना इस्लाम धर्म के बारे में सोच रहा है, तो हम हिंदू हैं तो हम काहे नहीं सोचेंगे। तो हिंदू लोग भी अपना एक पार्टी बनाए, ठीक है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, ठीक है, इसको RSS बोला जाता है। आप सुने होंगे हर जगह गांव में RSS वाला है, RSS वाला है, ठीक है। तो यही है RSS। वहां पे स्थापना 1925 में हुआ, किसके द्वारा हुआ, तो KB Hedgewar, ये कई बार पूछा है, याद रखिएगा, ये VVI ये भी है, ठीक है। RSS की स्थापना किसने की, तो KB Hedgewar ने की 1925 में। ये लोग सिर्फ हिंदू के बारे में, हिंदुत्व, हिंदू राष्ट्र बनाइए, अपने पूरे भारत को हिंदू राष्ट्र बना दीजिए, इन लोगों का यही मांग था, ठीक है। यहाँ पे देखिए, पंडित मदन मोहन मालवीय 1915 में हिंदू महासभा का गठन किया। आपसे पूछा जाएगा हिंदू महासभा का गठन किसने किया, हिंदुओं के बारे में किसने फिर सोचा, तो 1915 में पंडित मदन मोहन मालवीय किए हैं। लेकिन सबसे ज्यादा VVI question जो कई बार एग्जाम में पूछा गया है वो यहाँ देखिए, आर्य समाज। आर्य समाज की स्थापना किसने की, आर्य समाज की स्थापना कब हुई, तो याद रखिएगा 1875 में आर्य समाज की स्थापना मुंबई में हुई थी।
स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा हुई थी। और इन्होंने एक नारा दिया, वेदों की ओर लौटो, यानी कि हिंदुओं जागो और वेद पढ़ो, ठीक है, वेद पढ़ो, अपने वेद का ज्ञान लो, ठीक है। इन्होंने कहा वेदों की ओर लौटो। आपसे पूछा जाएगा वेदों की ओर लौटो किसका नारा है, तो स्वामी दयानंद सरस्वती का है, वेदों की ओर लौटो। इतना आपको याद होगा तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत ही मजेदार तरीका से समझ में आया है तो ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर कीजिए। फिर हम लोग ऑब्जेक्टिव, एक चीज आपको और बता दें, ठीक है, ऑब्जेक्टिव का सीरीज इतना जबरदस्त तैयार हुआ है, लाइन बाय लाइन एग्जाम के पहले पूर्ण रूप से आपका सामाजिक विज्ञान, जो कि पूरे यूट्यूब इतिहास में आपको ऐसा नहीं देखे होंगे, ऐसा ऐसा क्वेश्चन जो डायरेक्ट आपके एग्जाम में, समझिए तो एक तरह से वो वायरल क्वेश्चन है, बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है। देखने के बाद अगर आप कभी नहीं पढ़े हैं लेकिन इस वीडियो को देख करके, ठीक है, और एक और भारत में राष्ट्रवाद वाला जो वीडियो अगर उसको देख ले रहे हैं तो आप इसमें 80 नंबर का पूछता है ना, आप इसमें 75 या 80 में 80 भी ला सकते हैं, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन तैयार किया गया है। प्रश्न 4-5 रहेगा लेकिन उत्तर एक ही होगा, याद रखिएगा, प्रश्न कोई भी हो उत्तर वही होगा। यानी इस तरीके से उस आंसर को तैयार किया गया है कि प्रश्न 4-5 रहेगा लेकिन उसका आंसर वही होगा। 5 क्वेश्चन में से कोई भी क्वेश्चन पूछ दे लेकिन एक ही तो आंसर आपको याद रखना है, इतना जबरदस्त बनाया गया हो, ठीक है। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।